हेलो बच्चों, welcome in my youtube channel. आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 4 अंक जगत की जो कार्य पुस्तिका है उसका दिन 89 इस चैप्टर में है रिवीजन। तो हम इस वीडियो में इस अध्याय के लिए कंप्लीट करेंगे और इससे पहले के जो चैप्टर हैं उनको हम हल पहले ही कर चुके हैं, उनके वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं। आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं। और जो अंक जगत कक्षा 4 की किताब है उसके सभी चैप्टर आपको हल किए हुए मिलेंगे। एक प्लेलिस्ट है, उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप सभी चैप्टर क्रम बाय देख सकते हैं। तो करते हैं आज का अध्याय प्रारंभ रिवीजन। इसका दिन है 89। यहाँ पर हम क्या करेंगे, दिनांक डाल देंगे, जो भी दिनांक के लिए आप इस कार्य करेंगे। अब पहला सवाल देखते हैं, संख्याओं को शब्दों में लिखिए। ठीक है, तो आपको पहली संख्या दिखाई पड़ रही है काखंड में, ये है 7089, इकाई ढाई सैकड़ा हजार। ठीक है, तो हम ऐसे लिखेंगे 7089। इसी प्रकार खा में 9569 है, तो 9569। ठीक है, इसके बाद ये आपको दिखाई पड़ रही है, ये है 50,679, यानी 50,679। इस तरह से हम ये लिख लेंगे। इसके बाद देखते हैं सवाल नंबर 2, संख्या को अंकों में लिखिए। ठीक है, 7070, ये कितनी है, 7070 हम इस तरह से लिख देंगे। इसी प्रकार ये आप देख रहे हैं 84,989, तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे 84,989। फिर हमारा आता है 79,859, तो ये 79,859 लिखा जाएगा। इसके बाद देख रहे हैं सवाल नंबर आपका ये है थ्री। थ्री में ये कह रहे हैं कि 3, 5, 8 और 7 और 0 से इन अंकों से 5 अंकीय संख्या बनाइए। ये हमारे पास 5 अंक हैं, इनसे हमें 5 अंकीय संख्या बनानी है, तो हम 5 अंकीय संख्या ये बना लेंगे। हमने ये लिख दिया, पहले 8 लिखा, उसके बाद पहले 7 लिखा, फिर 8 लिखा, फिर 5 लिखा, फिर 3 लिखा, फिर 0 लिखा। तो हम किसी भी अंक को आगे पीछे लिख सकते हैं, लेकिन शून्य को प्रारंभ में नहीं लिखेंगे, शून्य को हमेशा बीच या बाद में लिखेंगे। तो कोई सी भी संख्या आप बना सकते हैं। ये तो 5 अंकों की संख्या हो जाती है। इसके बाद कह रहे हैं कि सबसे बड़ी संख्या इन अंकों से कौन सी बनेगी, तो सबसे बड़ी संख्या ये बनेगी। इन अंकों के लिए हम क्या करेंगे, अवरोही क्रम में लिख देंगे। ठीक है, बड़ा अंक पहले, फिर से छोटा, फिर से छोटा, फिर से छोटा, तो ये हमारा अवरोही क्रम हो जाएगा अंकों का, और ये सबसे बड़ी संख्या भी हो जाएगी 87,530। इसी प्रकार अब कह रहे हैं कि छोटी संख्या लिखिए, तो इन्हीं अंकों से हमें छोटी संख्या लिखनी है। छोटी संख्या में हम क्या करेंगे, इसके लिए आरोही क्रम में लिखेंगे, इन अंकों के लिए आरोही क्रम में लिखेंगे। तो सबसे पहले 3, उसके बाद 0, फिर 5, फिर 7, 8, ये आपका आरोही क्रम हो जाएगा। अब देखते हैं इसका काखंड में क्या पूछ रहे हैं कि बनाई गई बनाई गई सबसे बड़ी व सबसे छोटी संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो हमने ये सबसे बड़ी संख्या बनाई और सबसे छोटी ये बनाई, इन दोनों को जब हम टोटल करेंगे, जोड़ेंगे, तो ये आपकी संख्या ये हो जाएगी एक लाख अठारह हज़ार एक सौ आठ। इसी प्रकार गाखंड देख लेते हैं। खाखंड बनाई गई सबसे बड़ी व सबसे छोट छोटी संख्या में तीन के स्थानीय मान का जोड़ ज्ञात करना है। तो सबसे बड़ी संख्या ये है, इसमें क्या है, तीन का स्थानीय मान इकाई ढाई पे है ये, ठीक है। और इसमें देखेंगे तो ये है, ये कहाँ पे है, क्या मान इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार पे है। दस हज़ार का तात्पर्य हो जाएगा ये आपकी तीस हज़ार हज़ार हो जाएगी और ढाई का मतलब हो जाएगा ये आपका तीस हो जाएगा। दोनों को जब जोड़ेंगे तो आपका आंसर तीस हज़ार तीस आ जाएगा, ये मान इसका योग हो जाएगा। अब देखते हैं सवाल नंबर इसका चार, कह रहे हैं संख्याओं को आरोही एवं अवरोही क्रम में लिखिए। आखंड में देखेंगे, इसके लिए आरोही क्रम में, आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ता हुआ क्रम, अर्थात सबसे छोटी संख्या पहले, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी। तो सबसे छोटी संख्या यहाँ पर है तीन हज़ार एक सौ पाँच ये वाली, फिर उससे बड़ी है चार हज़ार एक छः सौ सैंतीस, फिर उससे बड़ी है आठ हज़ार छः सौ इकतालीस, फिर उससे बड़ी है नौ हज़ार तीन। अब बाखंड में देखेंगे, ये कह रहे हैं कि इन संख्याओं को क्या लिखना है, हमें अवरोही क्रम में लिखना है। अवरोही क्रम का मतलब होता है संख्याओं का घटता हुआ क्रम, अर्थात सबसे संख्या बड़ी वाली पहले लिखेंगे, ये लिख दी, उससे छोटी हम ये लिखेंगे, फिर उससे छोटी ये लिखेंगे, फिर उससे छोटी लास्ट में लिखेंगे। तो पहली संख्या जो सबसे बड़ी है इनमें वो है छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतीस, उससे छोटी देखेंगे तो चौबीस हज़ार छः सौ अट्ठावन, उससे छोटी दस हज़ार नौ सौ चौंसठ, फिर सबसे छोटी छः हज़ार सात सौ नवासी है। अब देखते हैं सवाल नंबर इसका पाँच, कह रहे हैं इनमें से कौन सा विकल्प छियालीस प्लस अट्ठावन के समान है। तो पहले हम छियालीस प्लस अट्ठावन के लिए जोड़ लेंगे, इसका जो योग आ रहा है वो आ रहा है एक सौ चार। अब हम इन संख्या को जोड़ते चले जाएंगे, ये संख्या जोड़ रहे हैं तो हमारी ये आ रही है नाइन्टी टू, चालीस प्लस बावन। और अच्छा इसके लिए जोड़ रहे हैं तो ये संख्या हमारी जोड़ रही है पचास और बासठ जोड़ेंगे तो आ जाएगा आपका वन हंड्रेड ट्वेल्व यानी एक सौ बारह। फिर इस संख्या के लिए हम जोड़ेंगे पचास और साठ के लिए तो हमारा ये आंसर आएगा एक सौ दस। अच्छा लास्ट में ये संख्या है पचास और ये चौवन, ठीक है, पचास और ये चौवन इसके लिए जोड़ रहे हैं तो हमारा जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है एक सौ चार, ठीक है। तो आपका जो दाखंड है ये आप कह सकते हैं इसके बराबर है, समान है। इसके बाद चलते हैं अगले पृष्ठ पे, इसी का एटी नाइन का दूसरा पेज है वो हम ओपन कर लेंगे। देखते हैं इसमें पहला सवाल, खाली जगह में सही ये चिन्ह देख रहे हैं, जोड़ का, घटाए का, गुणा का और भाग का। ये जोड़, घटा, गुणा, भाग की संक्रियाएं हैं, इनके चिन्ह हैं। तो हमें इन जो सवाल हमें दिए हुए हैं इनमें फिल करना है। जैसे आ खंड में दिया है बारह, फिर हम क्या फिल करें, तेरह बराबर एक सौ छप्पन आ जाए। तो हम यहाँ पर गुणा बारह और तेरह की जब गुणा कर देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ देखेंगे सवाल बा में यहाँ क्या करना है, यहाँ हम जोड़ेंगे छियालीस प्लस एक सौ छप्पन को तो आंसर आपका एक सौ दो आ जाएगा। इसी प्रकार साखंड हम देखेंगे तो ये तीन कितना है आपका, ये है तीन हज़ार चार सौ छप्पन में से हम कितना घटा देंगे, दो हज़ार छः सड़सठ, दो सौ सड़सठ घटा देंगे, कम कर देंगे तो आपका आंसर तीन हज़ार एक सौ नवासी आ जाएगा। इसी प्रकार दखंड देखेंगे, यहाँ आपका पाँच से हम एक सौ पचपन को भाग देंगे तो आपका आंसर एक सौ इकतीस आ जाएगा। तो यहाँ भाग का निशान फिल करेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं इसका सवाल नंबर दूसरा हल कीजिए। आ खंड है, यहाँ हमें फिल करना है। ये देख रहे हैं आप, यहाँ पर खाली बॉक्स है, कहाँ पे है खाली बॉक्स, ये देख लो, ये वाला हमारा खाली बॉक्स है। यहाँ क्या करना है और यहाँ भरना है। तो हम क्या करेंगे, ये हमारा नौ है और यहाँ ये हमारा चार है और ये हमारा नौ है, ठीक है। तो हम कितना जोड़ें, चार में नौ आ जाए तो हम यहाँ पाँच फिल कर देंगे। पाँच और चार जब नौ जोड़ेंगे तो नौ आ जाएगा। छः और पाँच जोड़ेंगे तो आपका एक आ जाएगा, एक का एक लिख देंगे। अब यहाँ तीन है और यहाँ चार है, तो चार में कितना जोड़ें कि हमारा तीन यहाँ पर आ जाए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ चार और एक ये आपका पाँच छः ग्यारह, ये वाला यहाँ पर एक हासिल है, ये वाला यहाँ पे, ठीक है, यहाँ का एक हासिल यहाँ जोड़ देंगे ये वाला, तो एक चार पाँच आठ तेरह के तीन हो जाएंगे। फिर एक हासिल यहाँ लगेगा, फिर एक नौ दस सात सत्रह के सात हो जाएंगे, फिर एक यहाँ लगेगा हासिल, एक आठ नौ नौ छः पंद्रह। तो इस तरह से हम ये फिल कर देंगे। इसी प्रकार यहाँ पर आपका क्या आएगा, शून्य आएगा, ये घटाएगा सवाल है, यहाँ पर भी शून्य आएगा। तो यहाँ क्या करेंगे हम, ये शून्य में से तेरह जा, तीन जाएगा नहीं, ढाई लेंगे एट में से ही हो जाएगा आपका दस, दस में से सात जब कम करेंगे तो आपका बचेगा सेवन। अब यहाँ आपका रह जाता है सात, सात में से नौ जाएगा नहीं, तो हम चार में से एक ढाई लेंगे तो हो जाएगा सत्रह, सत्रह में से नौ निकालेंगे तो आपका आठ बचेगा। यहाँ आपका रह जाता है तीन, तीन में शून्य जाएगा तो आपका तीन बचेगा। इसके बाद यहाँ पर है छः, छः में चार जाएगा दो बच जाएगा, पाँच में तीन जाएगा दो बचेगा। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। अब देखते हैं सवाल नंबर इसका थर्ड। श्याम ने चार शर्ट दो पैंट दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये की में खरीदा। यदि चार शर्ट का मूल्य आठ सौ चौबीस रुपये हो तो दो पैंट का मूल्य बताइए।
पापा चाय बन गई।
तो इसको हम हल करेंगे। श्याम ने चार शर्ट तथा दो पैंट खरीदे कितने में, दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस में, दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस में इन्होंने खरीदे।
पापा चाय बन गई।
अब क्या करेंगे, यदि चार शर्ट का मूल्य कितना है, आठ सौ चौबीस रुपये है, तो दो पैंट का मूल्य कैसे निकालेंगे हम, क्या करेंगे, जो हमारा मूल्य है चार शर्ट व दो पैंट का, उसमें से हम चार शर्ट का मूल्य घटा देंगे, कम कर देंगे। तो इस तरह से जब कम करेंगे, आठ में चार जाएगा, चार बच जाएगा, चार में दो जाएगा, दो बचेगा, तीन में से आठ जाएगा नहीं, ढाई लेंगे, तेरह में से आठ जाएगा पाँच और यहाँ बचेगा एक। तो कुल मिला के कहेंगे दो पैंट का मूल्य कितना हो जाएगा, एक हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये हो जाएगा। अब देखते हैं सवाल नंबर इसका जो है वाकण। सोहन के पास तैंतीस हज़ार चार सौ साठ रुपये थे, उसने तेरह हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये घर की मरम्मत करवाने में खर्च कर दिए। उसके पास अब कितने रुपए बचे हैं? तो हम इसको हल करेंगे ऐसे कि सोहन के पास कितने रुपए थे, यहाँ लिख देंगे तैंतीस हज़ार चार सौ साठ रुपये थे। सोहन ने खर्च कितने कर दिए वो इसमें से घटा देंगे, कुल रुपए में से घटा देंगे तेरह हज़ार चार सौ पच्चीस में से कम करेंगे तो उसके बाद कितने पैसा बचेगा, रुपये धन बचेगा। तो यहाँ इस सवाल के लिए घटा देते हैं, यहाँ शून्य है, यहाँ पाँच है तो घटेगा नहीं, ढाई लेंगे छः में से तो दस हो जाएगा, दस में से पाँच जाएगा, पाँच बचेगा। यहाँ आपका रह जाता है पाँच, पाँच में दो जाएगा तो आपका तीन बचेगा, यहाँ चार में चार जाएगा शून्य बचेगा, तीन में से तीन जाएगा शून्य बचेगा, दो में से तीन में से एक जाएगा दो बचेगा। तो इस तरह से उसके पास जो रुपये रह जाएंगे वो बीस हज़ार पैंतीस रुपये शेष रह जाएंगे।